देखो नीचे एक option दिया है yes continue to facebook जैसे ही तुम इस पर click करोगे उसके बाद देखो यहाँ पर मेरा account जो है जिसको मैंने delete किया था वो यहाँ पर open हो गया है बट गैस यहाँ पर प्राब्लम है यहाँ पर प्राब्लम यह यह हाई गाईज स्वाथ करता हूं आपका फिर से एक brand new audio में तो आज के इस वीडियो में आप जानने वाले हैं तो पिछली वीडियो मैंने आपको बताया था कि कैसे आप अपने Facebook अकाउंट को पर्मेंटली डिलीट कर सकते हैं या फिर अगर आप जो है उसको फिर से यूज करना चाहते हैं तो आप जो है उस अकाउंट को कैसे रिकावर कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट गाइड करने वाला हूं तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं वट अगर उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दिवा देना तो चलो अगर बढ़ते हैं और समझते हैं पूरे प्रोसेस को कि कैसे जो हमको अपने डिलीटेड फीसबूक अकाउंट को रिकावर करना है तो सबसे पहले तुम अपने फोन में फीसबूक अप जो है आपन कर लो और यहां पर अब तुमको दिख रहा होगा लॉग इन करने का ऑप तो देखो यहां पर मैंने अपने इमेल और पासवर्ट डाल दिया है जो मैंने डिलीट किया था जिस अकाउंट को उसका मैंने इमेल और पासवर्ट डाल दिया है और नीचे में जो है लॉग इन का ऑप्शन दिख रहा है सिंपली से यहां पर लॉग इन कर दो तो जैसे ही नीचे लिखा है get started इसका मतलब है कि अगर आप इस facebook account को use करना चाहते हैं तो सबसे पहले जो है आप अपना identity जो है confirm करो तो simply से get started पर click कर दो उसके बाद देखो यहाँ पर दिख रहा है आपको उपर में लिखा हुआ है your account is scheduled for deletion on August 23, 2022 यानि कि इस दिन जो है मैंने इस account को delete किया था और इसी दिन जो है यहाँ पर scheduling date पर यह लग गया था तो जो scheduling date है वो यहाँ पर दिखने लग जाएगा आपका जो भी date होगो वो यहाँ पर दिखेगा उसके just नीचे देखो मेरा profile picture और मेरा profile name भी दिख रहा है और नीचे लिखा है guys do you want to continue using Facebook क्या आप इस Facebook account को use कर रहा चाहते हैं तो देखो नीचे एक option दिया है yes continue to Facebook जैसे ही तुम इस पर click करोगे उसके बाद देखो यहाँ पर मेरा account जो है जिसको मैंने delete किया था वो यहाँ पर open हो गया है बट यहाँ पर problem है यहाँ पर problem यह है कि यह पूरा ठीक से लोड नहीं ले रहा है है ना चलो एक बार profile पर चल कर देखते हैं दो profile पाया तो यहाँ भी यह नहीं बंद कर दो वापस इसको restart को अपने facebook एप को अब देखो यहाँ पर मैंने restart किया है और देख सकते हूं गाइस कि यहाँ पर जो है मेरा properly जो है काम कर रहा है और यहाँ पर मैंने अपने profile पर अगर मैं आता हूं तो देखो मेरा profile भी जो है अक्दम perfectly open हो हो चुका है तो देख सकते हो कि कितनी आसानी से जो है हमने अपने पर्मनेंटली डिलीटेड फीस्बूक अकाउंट को जो है रिकवर कर लिया है मैंने तुम्हें पिछली वीडियो में भी बताया था कि जिस भी दिन को तुम डिलीट करने के लिए सेडियूल करते हो उस दिन से 30 दिन का टक का टाइम होता है उसके बीच में कभी भी तुम इसको रिकवर कर सकते हो अगर 30 दिन को अंदर रिकवर नहीं करोगे तो यह जो है पर्मनेंटली डिलीट हो जाएगा उसके बाद तुम इस अकाउंट को रिकवर नहीं कर सकते तो मैंने जो है 30 दिनों से पहले जो recover कर लिया है और ये इस process से तुम भी अपने account को recover कर सकते हो तो guys कैसा लगा ये वीडियो उमीद करता हूँ कि ये वीडियो तुम्हें पसंद आया होगा अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करतो दोस्तों के शायर करना मत बोलना और अगर इस वीडियो को रिकार्डिक कोई भी doubt है suggestion या फिर कोई सवाल है तो नीचे comment कर देना 100% try करने का तुम्हारे comment कर रिप्लाइ करने का और अगर तुम्हारा कोई genuine सवाल हुआ तो तुम्हारे उपर एक dedicated वीडियो भी लेकर आ जाओंगा और गईज अगर तुम्हें facebook से related और भी tips and tricks देखना है तो यहां पर मैं facebook का playlist दे रहा हूँ उस पर click करके देख लो और अगर तुम instagram यूज करते हो और instagram से related और भी कमाल के वीडियो देखना चाहते हो तो नीचे वाले playlist पर click करके enjoy करो